हलो एप्रिवान मैं हूँ आपके अपने सोल में चबाना और आज आपकी खुबसूरती में चार चांद लगाने के लिए एक रेमिजी लेके आई हूँ बहुत ही इजी बहुत ही सिंपल क्या करना है आपको आपको एक में स्विच वर्ड दूंगी और एक ठेरपी दूंगी उ को आपको उसी तरह से करना होगा ठीक है मैं अभी बताती हूँ लेकिन उस से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है लाइक नहीं किया है तो प्लीस सबसे पहलेEND सबस्कुराइब करदी सब्सक्राइब करने के पाद बल ऐक शेयर, कमेंच जरूर करेगा, अच्छा लगे तो, और इसको यूज करेगा, इसको यूज करेगा, आपको ब्यूटी मिलेगी, और आपको, जिस परसन को आपको अट्राक्ट करना है, वो परसन आपकी तरफ अट्राक्ट होता चला जाएगा, तो आपको क्या करना है, एक तो आपको लेना है एक rose quads का heart आपको rose quads का heart लेना है और इसको लेने के बाद आपको एक switch word है lepose lepose से पहले आप लगाएंगे charm lepose c-h-a-r-m charm lepose और उससे भी पहले लगाएंगे आप divine charm lepose मैं description box में ये पूरा लिप दूँगी frame phrase switch word phrase और आप इसको किस तरह से करेंगे आप करेंगे divine charm lepose divine charm lepose divine charm lepose skin को आपको touch करना है divine charm lepose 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 इसमें एक चीज़ नहीं बता ही न मैंने आपको जी हाँ इसके अंदर जब आप ये करना शुरू करेंगे तो जिस person को आप attract करना चाहते हैं देखे अगर आप attract करना चाहते हैं तो उस person का आप ना विये सकते हैं और अगर आपको आपको एक चाम चाहिए अपनी personality में अपनी फेस में तो फिर सिरफ आप चैन करेंगे अगर आप किसी को अपनी तरफ अट्राक करना चाहते हैं अपना अपनी तरफ ध्यान लाना चाहते हैं तो रोज इसको आप कम से सारा दिन में 28 ताइम्स तो जरूर करिएगा वैसे तर मैं कहोंगी 28 ताइम्स मौनिंग 28 ताइम्स आपको क्या करना है आपको रोज पार्ट का ये हाट लेना है और अगर आपने किसी को सोचना है और अगर नहीं सोचना है तो आपको सिर्फ क्या करना है इसको अपने स्किन के ऊपर रप करना है डिवाइन चाम लेपोस्ट डिवाइन चाम लेपोस्ट मिलकुष सर्कुलर मोशन में इससे आपके रिंखल ठीक होएंगे आपके पिग्मेंटेशन ठीक होएगी और साथ में आपके फेस में एक ग्लो आएगा जो कि जिसके अगनाम से कर रहे हैं तो आपके तरफ अट्राक्ट होगा नहीं तो बहुत सारे लोग आपके तरफ अट्राक्ट होगे दिवाइन चाम लेपोस्ट डिवाइन चाम लेपोस्ट करेंगे ना करना शबूर करने के बाद बढ़ के और इसको और वाश ज़रूर करना है क्यों कि जब भी मुन करते हैं तो क्रीस्टल को यूज करने के बाद वि sollicat यूजर करना होता है यानि कि छाइच करना होता है तो आपके जितनी भी negativity थी या जो भी skin problem थी या जो भी चीजे आपके लिए अच्छी नहीं थी वो इस crystal ने observe कर ले तो इसको wash out तो करना होगा ना इसको wash out करने के लिए आप क्या करेंगे चिल्ड पानी में ज्यादा देर नहीं करना चिल्ड पानी में बस इसको दो लेना नमक मत डालिएगा नमक बिलकुल भी मत डालिएगा चिल्ड पानी में इसको wash कर दीजेगा और उसके बाद या तो आप मंदिर में रख दीजेगा या स्थान को जो हाट है उसके अंदर स्थान दीजिए और दिभी बाइन करतीजिए ठीक है अगर रोस आपके सूप भी जाते हैं तो कोई बात नहीं फिर भी उनमें खुश्पू रहती है और बीश-बीश में इसके अंदर गुलाब जल डाल सकते हैं या फिर गुलाब का लिए ये चार्च रहेगा फिर आपने जब करना है और रोज करेंगे तभी आपको फाइदा होगा तो चलिए शुरू हो जाएए अपने को चामिंग और बनाते चले जाएए लोगों का दिल लुभाईए और अपना की दिल लुभाईए और लाइक, शेर, कमेंट अलोग व अभी के लिए मुझे आगे दीजे, वेख करिए मेरे नए वीडियो का, thank you so much